जय जोहार, नमस्कार, मैं सुदामा वर्मा और आप लोग देख रहे हैं CHHAATTISHGADH TV। साथियों, क्या आप लोग एचएमटी और श्रीराम के चावल खा खा के बोर हो गए हैं, या फिर मोटा चावल खा खा के बोर हो गए हैं, या फिर सुगंधित चावल खा खा के बोर हो गए हैं? यदि ऐसी बात है तो आज हम आप लोगों के लिए महीन धान की एक ऐसी किस्म लेकर आए हैं जिसका चावल न सिर्फ खाने में स्वादिष्ट है बल्कि बहुत ही बढ़िया पाचुक है और पौष्टिकता से भरपूर है। और उस वैरायटी का नाम है daftari Shri 1008। जी हाँ, दफ्तरी कंपनी का daftari Shri 1008। यह महीन धान की बहुत बढ़िया सुपर फाइन राइस की बहुत ही बढ़िया संशोधित किस्म है जो 140 से 145 दिन में पूरी तरह से पककर काटने के लिए तैयार हो जाता है। पौधे की ऊंचाई की बात करें तो लगभग 105 सेंटीमीटर तक हाइट होती है। कल्लों का फुटाव प्रत्येक पौधे में भरपूर मात्रा में होता है। बाली बहुत ज़्यादा लंबा तो नहीं होता, लेकिन कुछ लंबी और गुच्छेदार जरूर होती है। दाना बहुत ही महीन, छोटा, मजबूत होता है और इसे हम उन सभी ज़मीन पर लगा सकते हैं, मध्यम निचली ज़मीन कहना चाहिए, जहाँ पर कुछ पानी का ठहराव होता हो लेकिन बहुत ज़्यादा पानी का ठहराव ना होता हो। इसलिए जहाँ पर हम चौंसठ, चौवालीस, चौरासी, तैंतीस या स्वर्णा आदि किस्म लगाते हैं, ऐसी ज़मीन इस वैरायटी को लगाने के लिए बहुत ही बढ़िया है। अब हम इसकी बीज की बात करें तो प्रति एकड़ इसके लिए लगभग 7 से 8 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। और इसका उत्पादन जो है, चूँकि महीन धान है इसलिए इसका उत्पादन 22 से 24 क्विंटल प्रति एकड़ तक आराम से मिल जाता है। तो ये तो रही दफ्तरी 1008 धान की विशेषताएं, जो सुपर फाइन महीन धान की किस्म है, बारीक धान की किस्म है, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, डिलीशियस और सुपर फाइन राइस है। उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आप लोगों को पसंद आएगा। इसी आशा और विश्वास के साथ जय हिंद, जय भारत।